हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। आज की तारीख है 7 अप्रैल 2024। आज के करंट अफेयर क्वेश्चन में आप सभी का स्वागत है। आज हम पिछले 7 दिनों के करंट अफेयर को रिवीजन करने वाले हैं, जिसमें आप सभी को 70 प्लस क्वेश्चन देखने को करंट अफेयर का मिलेगा। तो बस आप सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। एक बार मैं आप सभी को सरसरी निगाह से करंट अफेयर क्वेश्चन दिखा देता हूँ। इसमें आप सभी को लल्लन टाप प्रश्न तो नहीं मिलेगा, लेकिन जो है इसकी व्याख्या पूरी दी जाएगी। लेकिन मैं आप सभी को व्याख्या नहीं दूंगा, नहीं तो वीडियो जो है 70 क्वेश्चन की वीडियो बनाने में कम से कम 1 घंटे 20 मिनट लग जाएगा, ठीक है। तो 1 घंटे 20 मिनट लग जाएगा, तो इसमें मैं को नहीं चाहता कि आप सभी का टाइम बर्बाद हो। तो कोशिश करेंगे कि 30 से 40 मिनट में 70 क्वेश्चन जो है करंट अफेयर का हम सॉल्व कर लें। तो बस आप सभी को इतना करना है कि वीडियो को लाइक ज़रूर करनी है और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर देनी है, ठीक है। तो आप सभी से बस इतनी छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। एक बार पीडीएफ से आप सभी इसका जो है एक बार व्याख्या ज़रूर देखेंगे, पढ़ेंगे। जैसे मैं आप सभी को क्वेश्चन करूंगा कि हाल ही में संयुक्त राष्ट्र महिला अधिकार और लैंगिक समानता मंच के 69वें सत्र का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा सऊदी अरब। तो आप सभी को इसको ध्यान देना है कि सऊदी अरब में इसकी बैठक कब होगी, तो 2025 में होगी। और किस क्रम का है, तो 69वें क्रम का है। और इसका अध्यक्ष कौन है, तो सऊदी अरब है। यूएन में जो राजदूत हैं सऊदी अरब के कौन है, तो अब्दुल अजीज अल वासिल हैं, जो इसकी अध्यक्षता करने वाले हैं, ठीक है। अगर फिर देखिए ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको मिलेगा कि 69वें क्रम का सऊदी अरब में, तो 68वें क्रम का कहाँ पे हुआ था, तो फिलीपींस में हुआ था, ठीक है। तो संयुक्त राष्ट्र महिला अधिकार दिवस। इसी प्रकार से मैंने सारे क्वेश्चनों में थोड़ा बहुत कुछ ना कुछ तो ज़रूर ऐड करके रखा है, ठीक है। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। वीडियो अगर देख लेंगे और एक बार पीडीएफ खुद से पढ़ेंगे तो आपका पूरा रिवीजन, यानी कि आपका 70 क्वेश्चन तो करंट अफेयर साथ साथ रिवीजन होगा, लेकिन उसके अंतर्गत जैसे आप देखेंगे कि यूएनएससी जो है, यानी कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल जो है, इसमें कितने मेंबर होते हैं, तो 15 मेंबर होते हैं। ये सब मैं व्याख्या करने में लग गया तो मुझे जो है 1 घंटे से ज़्यादा बड़ी वीडियो बन जाएगी। वैसे मैं कोशिश करता हूँ बहुत जल्दी जल्दी बोलने की, लेकिन जुबान इधर उधर हो जाती है, ठीक है। तो आराम से अगर वीडियो बनाऊंगा तो 1 घंटे से ज़्यादा समय लग जाएगा। किसी भी चैनल पर देख सकते हैं कि 70 क्वेश्चन सॉल्व कराने में उनको कितना घंटे लगता है, लगभग दो, दो घंटे लग जाते हैं, ठीक है। और मैं कोशिश करूँगा कि 70 क्वेश्चन जो आप सभी का तीस से चालीस मिनट, तीस से चालीस मिनट में कंप्लीट हो जाए, ठीक है। तो आपको इस, इसका एक्सप्लेनेशन नहीं देने वाला हूँ और कोशिश करूँगा थोड़ा बहुत तो दे ही दूंगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। सबसे पहले देखेंगे 1 अप्रैल के करंट अफेयर क्वेश्चन को। पहला प्रश्न हमारा है, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र महिला अधिकार और लैंगिक समानता मंच के 69वें सत्र का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है, तो 69वें सत्र का अध्यक्ष सऊदी अरब बनेगा, इसे आप याद रखना। और यह कब बैठक होगी, तो 2025 में होगा। और 68वां बैठक कहाँ हुआ था, तो फिलीपींस में हो हुआ था, ठीक है। तो 69वां सऊदी अरब में, 68वां फिलीपींस में, तो दोनों आपको याद रखना है।
नेक्स्ट देख लेते हैं, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष 2023 का समापन समारोह कहाँ प्रारंभ हुआ है? तो अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष कब घोषित किया गया था, किस वर्ष को? तो 2023 को घोषित किया गया था, ठीक है, इसे आप याद रखेंगे। और इसका भी हाल ही में समापन समारोह कहाँ हुआ है? रोम में हुआ है। रोम जो है इटली की राजधानी है और यहीं पर जो है रोम में ही एफ ए ओ यानी खाद्य एवं कृषि संगठन का मुख्यालय भी है, इसे आप याद रखेंगे। और 2024 किसका वर्ष घोषित किया गया है यू एन ओ के द्वारा? तो यह ऊँटों का वर्ष घोषित किया गया है, ठीक है, तो इसे आप याद रखेंगे। आप जो है एक बार पीडीएफ जरूर पढ़ेंगे क्योंकि मैं सारा एक्सप्लेनेशन इसमें नहीं दे सकता हूँ। जैसे कि भारत ने अपना श्री अन्न उत्कृष्टता केंद्र कहाँ स्थापित किया था? तो भारत ने हैदराबाद में किया था। बाजरे वर्ष को जो है मोटा अनाज भी कहते हैं, श्री अन्न कहते हैं, मिलेट्स कहते हैं। ये सभी पॉइंट आपको ध्यान रखना है। हर प्रश्न में एक्सप्लेनेशन दिया जाता है, संडे में इतना एक्सप्लेनेशन नहीं दे सकते हैं, ठीक है। ये भी एक करंट अफेयर क्वेश्चन है। मेघयान सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो इसका डायरेक्ट आप सभी को क्वेश्चन याद रखना है, कोच्चि केरल में। मेघयान कोच्चि केरल में। मेघ मतलब आप याद रख लेंगे मेढक। और सबसे पहले बारिश कहाँ पे होती है? तो केरल से जो है भारत में मानसून प्रवेश करता है, तो आपको याद रखना है। तो सबसे पहले मानसून जो है कहाँ प्रवेश करता है? केरल में। तो केरल में ही सबसे पहले मेढक बोलेंगे, ठीक है। तीसरा प्रश्न है, हाल ही में 1 अप्रैल से भारतीय वायुसेना पूरे देश में कौन सा 10 दिवसीय मेगा अभ्यास प्रारंभ करेगी? तो 1 अप्रैल से भारतीय वायुसेना पूरे देश में कौन सा अभ्यास 10 दिवसीय मेगा अभ्यास प्रारंभ करेगी? तो इसका सही जवाब हो जाएगा गगन शक्ति 2024। और कहाँ पे होगा? तो यह पोखरण राजस्थान में होगा। चौथा प्रश्न देखते हैं, हाल ही में उत्तर कोरिया के प्रतिबंधों की निगरानी के संयुक्त राष्ट्र पैनल के आदेश पर किसने वीटो किया है? तो उत्तर कोरिया पर जो है किसके द्वारा वीटो किया जा रहा था? तो अमेरिका के द्वारा उस पर वीटो लाया जा रहा था, मतलब एक फाइल लाई जा रही थी, उस फाइल पे जो है वीटो किसने कर दिया है? तो रूस ने कर दिया है। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। इसके बारे में पूरी व्याख्या देख लेते हैं। तो मैंने बताया यूएनएससी यानी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल यानी कि सुरक्षा परिषद, यूएन सुरक्षा परिषद में 15 मेंबर होते हैं, इसमें 5 अस्थायी सदस्य होते हैं। इन 5 अस्थायी सदस्यों के पास जो है वीटो पावर होती है। मान लीजिए इन पांचों में से कोई भी देश या फिर जो ये अस्थायी सदस्य देश हैं इनमें से, तो अगर कोई फाइल लेकर आता है तो अगर फाइल पे अगर कोई भी इन पांचों में से कोई देश अगर इस फाइल पे वीटो कर दे यानी कि अपने हस्ताक्षर नहीं करता है तो वो फाइल वहीं पे रुक जाएगी, आगे नहीं बढ़ेगी, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है वीटो किसने किया है? रूस ने किया है। किसके खिलाफ? तो यूएसए फाइल लेकर आ रहा था यूएसए, तो उस पर रोक दिया है, ठीक है। और अमेरिका किसके खिलाफ फाइल लेके आ रहा था? तो साउथ आपका हो जाएगा नॉर्थ कोरिया के खिलाफ, ठीक है। नॉर्थ कोरिया के खिलाफ जो है फाइल लेकर आ रहा था यूएसए और उस पर वीटो किसने कर दिया है? रूस ने कर दिया है। तो यूएनएससी में पंद्रह सदस्य होते हैं, पाँच अस्थायी होते हैं और दस अस्थायी होते हैं, जिनका कार्यकाल होता है दो वर्ष। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म कौन सा है? तो तीसरा सबसे बड़ा यानी कि अपने भारत का है तीसरा, इसलिए ये आपको याद रखना। तीसरा कौन सा है? तो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी जी ई एम। अब इसके बारे में आप देखेंगे ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पूरे देश में पहला जो है कोरिया का है, दूसरा सिंगापुर का है, नाम देख सकते हैं कोनेप्स और जी गेबिज, ठीक है, गेबिज ये सिंगापुर का है, अपने भारत का जी ई एम है यानी गवर्नमेंट ऑफ मार्केट, ये इंडिया का है। हाल विवाह जो है बाल विवाह मुक्त भारत अभियान के तहत जारी रिपोर्ट के अनुसार दो हज़ार तेईस, दो हज़ार बाईस तेईस में सबसे ज़्यादा बाल विवाह कहाँ रोके गए हैं? तो दो हज़ार बाईस तेईस के अनुसार सबसे ज़्यादा बाल विवाह रोके गए हैं बिहार में। ये आपको याद रखना, ये पूरी डाटा है। और इसमें बताया गया है कि बाल विवाह निषेध एक्ट कब आया था? तो दो हज़ार छः में, छः में आया था। और इसमें लड़कों की उम्र अट्ठारह वर्ष और लड़कियों की उम्र इक्कीस वर्ष बताई गई है। सबसे ज़्यादा बाल विवाह बिहार में रोके गए हैं, दूसरे नंबर पर जो है पश्चिम बंगाल में और तीसरे नंबर में उत्तर प्रदेश में रोके गए हैं। सातवां प्रश्न है, हाल ही में शताब्दी वर्ष मनाने वाले वैक्याम सत्याग्रह का संबंध किससे है? तो वैक्याम सत्याग्रह कहाँ पे शुरू हुआ था? तो यह केरल में हुआ था। और कब हुआ था? तो उन्नीस सौ पच्चीस में हुआ था। और अभी जो है इसका शताब्दी वर्ष कब मनाया गया है? तो तीस मार्च को मनाया गया है दो हज़ार चौबीस में, ठीक है। और वैक्याम सत्याग्रह अगर पूछे किससे संबंधित था? तो छुआछूत को समाप्त करने के लिए, यानी कि जो उस समय पे नीची जातियाँ थी उनको मंदिर में प्रवेश नहीं किया जाने दिया जा रहा था, ठीक है। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय शून्य अपशिष्ट दिवस दो हज़ार चौबीस कब मनाया गया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा तीस मार्च को। इसका थीम याद रखेंगे, शून्य अपशिष्ट आंदोलन। नौवां प्रश्न है, हाल ही में पर्यटकों के लिए सिगमोत्सव दो हज़ार चौबीस कहाँ प्रारंभ हुआ है? सिगमोत्सव यह गोवा में प्रारंभ हुआ है। इसके साथ साथ याद रखेंगे सिगमोत्सव जो है चौदह दिन जो है यह गोवा में आयोजित होगा और गोवा के अलग-अलग शहरों में होगा। इसके साथ जो, जो है ढेकनी और फुगड़ी नृत्य भी आयोजित किया जाता है। एक फेस्टिवल और याद रखना है, साओ जोजो आओ, यह फेस्टिवल कहाँ का है? तो ये भी गोवा का है। दसवां प्रश्न है, हाल ही में फिक्की महिला संगठन के अध्यक्ष, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फिक्की महिला संगठन के अध्यक्ष पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, जयश्री दास वर्मा। इसके बारे में पूरी व्याख्या देखेंगे तो फिक्की, इसका फुल फॉर्म होता है federation of Indian chambers of commerce and industry. इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्ताईस में हुआ था और किसने किया था? तो घनश्याम दास और पुरुषोत्तम दास ठाकुर ने मिलकर किया था। वर्तमान में फिक्की के अध्यक्ष अगर पूछे कौन है, डॉक्टर अनीश शाह हैं। और वहीं अगर फिक्की महिला संगठन की स्थापना की बात करें तो उन्नीस सौ तिरासी में हुआ था और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? नई दिल्ली में। और फिक्की महिला संगठन की हेड कौन बनाई गई हैं? तो जयश्री दास वर्मा जी बनाई गई हैं। अब हम सेकेंड मार्च के, सॉरी सेकेंड अप्रैल के करंट अफेयर को देखते हैं।
हाल ही में उभरते कोरोना वायरस और अन्य वायरस की निगरानी के लिए एक वैश्विक प्रयोगशाला कोविनेट किसने लॉन्च किया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा डब्ल्यू एच ओ के द्वारा जो है कोविनेट लॉन्च किया गया है। कोविनेट जो है किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा लॉन्च किया गया है। इसमें जो है कोविड नाइन्टीन के तहत जो भी इसके वेरिएंट आए हैं, जो भी इसके कोरोना वायरस आए हैं, उन सभी पे निगरानी रखा जाएगा और भविष्य में कोई और बीमारी आती है तो उसको भी निगरानी रखने के लिए उस बीमारी पे कोविड कोविनेट लॉन्च किया गया है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा। इसमें जो है भारत के कितने लैब शामिल हैं? तो भारत के तीन लैब भी शामिल हैं। हाल ही में प्राप्त सैटेलाइट आधारित फोटो के अनुसार चीन ने भारत के किस पड़ोसी देश में गुप्त पनडुब्बी बेस बनाया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा बांग्लादेश में। बांग्लादेश में जो है गुप्त पनडुब्बी बेस किसने बनाया है? चीन ने बनाया है। और क्या नाम है इसका? बी एन एस शेख हसीना है। और यह किस जगह पे बनाया गया है? तो कॉक्स, कॉक्स मार्केट बांग्लादेश में बनाया गया है। भारत के ऊपर नज़र रखने के लिए चीन ने बनाया है। हाल ही में मियामी ओपन 2024 पुरुष युगल फाइनल जीतने वाले सबसे उम्रदराज खिलाड़ी कौन बने हैं? तो रोहन बोपन्ना जी बने हैं। यह आपको याद रखना है। और एक और आपको याद रखना है, ऑस्ट्रेलियन ओपन युगल खिताब जीतने वाले सबसे उम्रदराज खिला-, खिलाड़ी ये भी रोहन बोपन्ना है। अब देखते हैं थोड़ी सी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि भारत रत्न 2024 कितने लोगों को मिला है? तो पाँच लोगों को मिला है। इनमें से जो है एक ही जीवित हैं जिनका नाम है लाल कृष्ण आडवाणी, बाकी के चार लोगों की मृत्यु हो गई है। तो ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किन चार मृतकों को मतलब मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया है। इसमें सिर्फ लाल कृष्ण आडवाणी जी जीवित हैं। हाल ही में किस राज्य के प्रसिद्ध सांची क्राफ्ट को जीआई, जीआई टैग दिया गया है? तो इसमें सांझी क्राफ्ट जो है आपका हो जाता है उत्तर प्रदेश का, ठीक है। इसे अभी हाल ही में जो है जीआई टैग दिया गया है। भारत में सर्वाधिक जीआई टैग किस राज्य को प्राप्त है? तो उत्तर प्रदेश को प्राप्त है और दूसरे नंबर पर तमिलनाडु है। सांझी का क्राफ्ट जो है यह मथुरा का है और इसमें जो है राधा रानी के प्रेम का प्रतीक दर्शाया गया है। नेक्स्ट देख लेते हैं, इसमें थोड़ी सी और उत्तर प्रदेश के जो जीआई टैग जो प्राप्त है उसके बारे में भी देख, देख लेते हैं। तो पीलीभीत की बांसुरी को भी जीआई टैग दिया गया है। बनारस का जो लाल पेड़ा है, सहनाई और तबला को भी जीआई टैग दिया गया है। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में चर्चा में रहे 100 अरब डॉलर के AI super computer Stargate का संबंध किससे है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा स्टार गेट का संबंध है माइक्रोसॉफ्ट और चैट जीपीटी से। इन दोनों ने मिलकर जो है क्या बनाया है? एआई सुपर कंप्यूटर बनाया है जिसका नाम है स्टार गेट और इसकी लागत कितनी है? 100 अरब डॉलर है। ये आपको याद रखना है। तो स्टार गेट क्या है? ए एआई सुपर कंप्यूटर की एक श्रृंखला है, ठीक है। तो इसके तहत जो है अब जो भी कंप्यूटर माइक्रोसॉफ्ट और चैट जीपीटी दोनों मिलकर स्टार्ट करेंगे वो किस प्रकार का होगा? तो एआई आधारित होगा, ठीक है। कैसा होगा? तो एआई आधारित होगा। इसके लिए 100 अरब डॉलर भी प्रस्तावित हैं।
हाल ही में आरबीआई ने अपने सौवें स्थापना वर्ष में प्रवेश किया है। आरबीआई की स्थापना की सिफारिश किसने की थी? तो आरबीआई की स्थापना की सिफारिश किया गया था यंग हिल्टन कमीशन के आधार पे, ठीक है। तो आरबीआई की स्थापना कब हुई थी? 1 अप्रैल 1935 में। एक्ट कब आया था? तो एक्ट आया था 1934 में। और सिफारिश किसने करी थी कि आरबीआई की स्थापना की जाए? तो यंग हिल्टन या फिर इसे शाही आयोग भी कहते हैं। जब इसकी स्थापना की गई थी तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ था? कलकत्ता में। फिर इसके 2 साल बाद 1937 में इसका हेडक्वार्टर मुंबई कर दिया जाता है और अभी तक मुंबई में ही है। आरबीआई के राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? तो 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को किया गया था। इसमें जो है लोगो जो है आरबीआई का लोगो में जो है क्या बना है? तो ताड़ का वृक्ष है और रॉयल बंगाल टाइगर है। पहले गवर्नर कौन थे आरबीआई के? तो ऑसबॉर्न स्मिथ थे। और पहले भारतीय गवर्नर कौन थे? तो सी डी देशमुख थे। और वर्तमान में 26वें क्रम के कौन हैं? शक्ति दास कांत जी हैं। अभी आरबीआई के बारे में एक और क्वेश्चन आने वाला है, ठीक है। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय संस्कृति पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय संस्कृति पुरस्कार दिया गया है मीना चरंदा जी को। इसके साथ साथ आपको याद रखना है मिशेल टेलाग्रैंड जो कि गणित का पुरस्कार है, यह किसे दिया गया है? तो एबेल पुरस्कार यह गणित का पुरस्कार है, इसे दिया गया है मिशेल टेलाग्रैंड जी को। और मिस वर्ल्ड इकहत्तरवें क्रम की कौन बनी है? तो क्रिस्टीना पिजकोवा बनी है। और ये किस देश की हैं? तो ये चेक रिपब्लिक की है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं हमारा आठवां प्रश्न है, हाल ही में हॉकी इंडिया ने किसे पुरुष वर्ग में सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी नामित किया है? तो हॉकी इंडिया ने किसे पुरुष वर्ग में वर्ष का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी नामित किया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी हार्दिक सिंह को। इसके बारे में पूरी व्याख्या देख लेते हैं। तो हॉकी इंडिया इसका अब की बार कौन सा क्रम है? तो छठवां क्रम है जो कि अवार्ड दिया जाएगा। तो छठे क्रम का अवार्ड किसे दिया गया है? बेस्ट हॉकी का पुरुष वर्ग में दिया गया है हार्दिक सिंह को, यह आपको याद रखना है, जो कि पंजाब के हैं। और बेस्ट हॉकी में महिला का खिताब किसे दिया गया है? तो सलीमा टेटे जी को दिया गया है। और ये कहाँ की हैं? झारखंडी हैं, झारखंड की थी। और अगर बात करें कि लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो कि हॉकी का है, इसे किसे दिया गया है? तो अशोक कुमार को दिया गया है। ये जो है मेजर ध्यानचंद जी के बेटे हैं। हाल ही में टी ट्वेंटी क्रिकेट में 300 कैच लेने वाले दुनिया के पहले विकेट कीपर कौन बन गए हैं? तो इसका सही जवाब हो जाएगा option C Mahendra Singh Dhoni. T twenty cricket में 300 कैच पकड़ने वाले विश्व के पहले विकेट कीपर कौन बने हैं? तो महेंद्र सिंह धोनी बने हैं, ये आपको याद रखना है। और ये उपलब्धि यानी कि ये अपना ती-, तीन सौवां कैच जो है किस स्टेडियम में पकड़े थे? तो विशाखापत्तनम में आयोजित हो रहा था, सीएसके और डीसी के बीच मैच हो रहा था और यहीं पे अपना तीसवां कैच जो है महेंद्र सिंह धोनी ने पकड़ा है। और किसका पकड़े थे? तो पृथ्वी शाह का पकड़े थे। हाल ही में लॉन्च भारत की पहली एआई आधारित फिल्म कौन सी है? तो भारत का एआई आधारित पहली फिल्म है इराह। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। इराह जो है यह भारत की पहली आधारित एआई आधारित फिल्म है और इसके डायरेक्टर हैं सेम भट्टाचार्य जी। और एआई सेफ्टी के लिए घोषणा पत्र कहाँ पे हुआ था? तो ब्लेचले घोषणा पत्र हुआ था। और यह स्थान कहाँ है? लंदन में है, यूके यानी ब्रिटेन, ठीक है।
तीसरा करंट, तीन अप्रैल के करंट अफेयर को देख लेते हैं। हाल ही में जूडिथ सुमिनवा किस अफ्रीकी देश के पहली महिला प्रधानमंत्री नियुक्त हुई हैं? तो जूडिथ सुमिनवा किस अफ्रीकी देश की पहली महिला प्रधानमंत्री नियुक्त हुई हैं? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक है, तो कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य जिसे जायरे भी कहते हैं, इसकी पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है जूडिथ सुमिनवा। और कांगो लोकतंत्र गण लोकतांत्रिक गणराज्य की राजधानी होती है किंशासा। और एक देश और है कांगो जिसका नाम है, इसकी राजधानी है ब्राजीविले। ठीक है, दूसरा हमारा हाल ही में यूरोपीय शेंगेन यात्रा क्षेत्र में कौन सा देश शामिल हुआ है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, बुल्गारिया और रोमानिया जो है अभी हाल ही में यूरोपीय शेंगेन यात्रा क्षेत्र में शामिल किए गए हैं। इस प्रकार से जो है देख लेते हैं इनकी व्याख्या कि ईयू यानी यूरोपियन संघ में जो है मुक्त आवागमन के लिए एक शेंगेन भी शेंगेन यात्रा क्षेत्र घोषित किया जाता है। जो भी ईयू में 27 देश शामिल हैं वो अपने यहाँ पे इस प्रकार की सुविधा को लागू किए हैं, लेकिन 27 में से 25 देशों ने इस क्षेत्र में शामिल हुआ है। ठीक है, शामिल हुए हैं शेंगेन यात्रा क्षेत्र में। अभी दो देश जो ऐसे हैं वो शेंगेन में शामिल नहीं हुए हैं। तो बुल्गारिया और रोमानिया के शामिल हो जाने से शेंगेन यात्रा क्षेत्र में कुल कितने देश शामिल हो गए हैं? तो 25 देश शामिल हो गए हैं। हाल ही में चर्चा में रहा अफार ट्रायंगल का संबंध किससे है? तो अफार आफ अफा से देखेंगे, अफ्रीका ऐसे मैच करेंगे तो याद हो जाएगा। अफार ट्रायंगल का संबंध किस देश, किस महाद्वीप से है? तो यह अफ्रीका महाद्वीप से है। इसमें बताया जा रहा है कि अफार ट्रायंगल जो है पाँच से दस मिलियन वर्ष बाद दूसरा महासागर बन जाएगा। ठीक है, और इस महासागर का संबंध किससे हो जाएगा, यानी कि अफार ट्रायंगल का संबंध किससे हो जाएगा? तो अफ्रीका महाद्वीप से हो जाएगा। हाल ही में किस राज्य के बिहू ढोल को जीआई टैग दिया गया? बिहू जो है अगर नॉर्मली देखा जाए तो ये असम का नृत्य भी होता है, तो ऐसे आप याद करेंगे। असम के उन्नीस उत्पादों को जीआई टैग दिया गया है, जिनमें से बिहू ढोल है, जापी टोपी है जो कि बांस की टोपी बनी होती है, और सार बथेरी है जो कि धातु शिल्प से बनी होती है, और पेनी सीट का क्राफ्ट, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट देख लेते हैं, वित्त वर्ष 2023-24 में कार्गो थ्रूपुट में शीर्ष स्थान किस भारतीय बंदरगाह को मिला है? कार्गो थ्रूपुट का मतलब होता है भारत के किस बंदरगाह से सबसे ज़्यादा सामान जो है आयात किया गया है और निर्यात किया गया है। तो 2023-24 में इसमें पहला स्थान है पारादीप बंदरगाह का। लेकिन अगर बात करें कि अगर इसने किसने किसको पीछे छोड़ा है तो दीनदयाल बंदरगाह को पीछे छोड़ा है। और यह बंदरगाह कहाँ पे है? तो गुजरात में है। और इसका पुराना नाम क्या था? तो कांदला बंदरगाह था। ठीक है, इसे आप याद रखेंगे। तो तेईस चौबीस में कार्गो हैंडलिंग पोर्ट में पहला स्थान किस बंदरगाह का है? तो पारादीप का है, जो कि उड़ीसा में है। और इस प्रकार से इसने आयात और निर्यात पे सबसे ज़्यादा आत्मनिर्भर मतलब निर्भरता कैसे हासिल करी है, क्योंकि इस बंदरगाह की टैक्स बहुत कम है। ठीक है, छठा है, हाल ही में भारत सरकार ने किस देश के साथ संस्कृति अनुसंधान और शिक्षा को बढ़ावा देने वाले पांच सूत्री प्रस्ताव पास किए हैं? तो पांच सूत्री प्रस्ताव जो है नेपाल के साथ भारत सरकार ने पास किया है। तो भारत और नेपाल ने मिलकर संस्कृति अनुसंधान और शिक्षा में बढ़ावा देने के लिए पांच सूत्री प्रस्ताव को पारित किया है। अगर बात करें अष्टाध्यायी जो है यह संस्कृत व्याकरण की पहली पुस्तक थी जिसे पाणिनि ने लिखा था। सातवां प्रश्न देख लेते हैं, हाल ही में फ़ोन पे ने अपने उपयोगकर्ताओं के लिए किस देश में नियो पे टर्मिनलों के माध्यम से यूपीआई भुगतान सेवा प्रारंभ करी है? तो नियो पे किस देश का है? तो यह है यूएई का, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ठीक है, तो यूएई का जो है क्या है ऑनलाइन पेमेंट करने वाला माध्यम माध्यम तो नियो पे टर्मिनल है। इसके साथ जो है फ़ोन पे ने अभी जो है एक समझौता किया है यूपीआई भुगतान से ऑनलाइन सेवा के लिए। ठीक है, तो यूपीआई का फुल फॉर्म देखेंगे, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस होता है। और कॉप अट्ठाईस का आयोजन कहाँ किया गया था? तो यूएई में किया गया था। आठवां प्रश्न है, अवैध लोन ऐप्स पर लगाम लगाने के लिए चर्चा में रही डिजिटल इंडिया ट्रस्ट एजेंसी का संबंध किससे है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा आरबीआई से है। तो डिजिटल इंडिया ट्रस्ट एजेंसी का संबंध किससे है? आरबीआई से है, जो कि अवैध लोन पर लगाम लगाने के लिए इसकी स्थापना की गई है डिजिटल इंडिया ट्रस्ट एजेंसी की आरबीआई के द्वारा। इसमें देख लेते हैं, मैंने बताया था आरबीआई की स्थापना एक अप्रैल 1935 की हुई को हुआ था और यंग हिल्टन या इसे शाही आयोग की सिफारिश पर इसकी स्थापना हुई थी। और जो भी कंपनियां हैं, कुछ फ्रॉड कंपनियां होती हैं कि जो लोगों को बहका लेती हैं और इसके बाद उनको उनके साथ धोखाधड़ी करती हैं, तो इस प्रकार की कंपनियों को धोखाधड़ी से बचाने के लिए आरबीआई के द्वारा एक ऐप भी लॉन्च किया गया है जिसका नाम है डिगिता ऐप। डिगिता ऐप लॉन्च किया गया है और इस ऐप को जब ओपन करेंगे आप तो इसमें जितनी भी महत्वपूर्ण कंपनियां यानी कि जो भरोसेमंद वाली कंपनियां हैं वो यहाँ पे अपने रजिस्टर करा चुकी होंगी। ठीक है, तो आपको अगर लोन लेना है तो इन्हीं कंपनियों इसके साइट पे जाएं, डिगिता ऐप को ओपन करें, फिर यहाँ पे जो भी कंपनी रजिस्टर्ड होगी आरबीआई के द्वारा वहाँ से आप लोन ले सकते हैं। बाकी अदर कंपनी से अगर लोन लेंगे तो आपके साथ धोखाधड़ी हो सकता है। ठीक है, हाल ही में पेरिस ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली एकमात्र भारतीय भारोत्तोलक कौन है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा मीराबाई चानू और ये उनचास कैटेगरी में भारोत्तोलन करती हैं और ये मणिपुर की हैं। दसवां प्रश्न देख लेते हैं, हाल ही में छप्पनवीं राष्ट्रीय खो खो चैंपियनशिप 2023-24 का समग्र विजेता कौन बना है? तो छप्पनवें क्रम का खो खो चैंपियनशिप 2023-24 का समग्र विजेता बना है महाराष्ट्र, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। पांचवां राष्ट्रीय खो खो का आयोजन कहाँ पे किया गया था? नई दिल्ली में किया गया था, इसे आप याद रखेंगे। इसमें पुरुष वर्ग में महाराष्ट्र जीता है और महिला वर्ग में भी महाराष्ट्र जीता है। और किसे हराया है? तो भारतीय रेलवे को और एयरपोर्ट को हरा दिया है। और खो खो में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो नौ खिलाड़ी होते हैं। अपने चौथे मतलब चार अप्रैल के करंट अफेयर को देख लेते हैं। तो पहला प्रश्न हमारा, हाल ही में मनोरंजन के लिए भांग के उपयोग भांग के उपयोग वाला कानून लागू करने वाला यूरोप का तीसरा देश कौन बना है? तो यानी कि मनोरंजन के लिए भांग को पी सकते हैं, इस प्रकार से यूरोप के तीसरे देश ने किसने अपने यहाँ पे इसको लागू कर दिया है? तो जर्मनी ने इस प्रकार की सुविधा को लागू कर दिया है कि मनोरंजन के लिए अब वो भांग का सेवन कर सकते हैं। तो यूरोप में जो है ये तीसरा देश बन गया है आपका जर्मनी। हाल ही में 48 सेकंड के लिए 100 मिलियन डिग्री के प्लाज्मा तापमान को बनाए रखने का नया विश्व रिकॉर्ड किसने बनाया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, दक्षिण कोरिया। ठीक है, तो दक्षिण कोरिया ने एक कृत्रिम सूर्य बनाया है जिसका नाम है के स्टार। इस के स्टार में जो है 48 सेकंड तक 100 मिलियन डिग्री सेल्सियस तापमान सहन करने की क्षमता विकसित की गई है, ये आपको याद रखना है। तीसरा प्रश्न है, हाल ही में 7.4 की तीव्रता के शक्तिशाली भूकंप के बाद कहाँ सुनामी की चेतावनी जारी की गई है? तो चेतावनी जारी करी गई है ताइवान और जापान में। और ये भूकंप कहाँ पर आया था, किस देश में? तो यह ताइवान में आया था। इसके बाद जो है यह इसका विस्तार जो है जापान की तरफ हो गया है। ठीक है, तो ताइवान जो है किस द्वीप पर स्थित है? फार्मोसा द्वीप पर स्थित है। और भूकंप जिस स्थान पे जो है यह महसूस किया गया था तो उसे क्या कहते हैं? जब भूकंप जो है जहाँ से निकलता है, इसके बाद जब ऊपर आता है पृथ्वी की धरातल पर, जहाँ महसूस किया जाता है पहली बार, उसे मूल केंद्र कहते हैं। ठीक है, तो उसे मूल केंद्र कहते हैं या फिर एपी सेंटर कहते हैं। ठीक है, तो महसूस कहाँ किया गया है? हुलिया सिटी में। और यह हुलिया सिटी किस देश का है? तो यह है ताइवान का। और कितनी तीव्रता का भूकंप आया था? तो 7.4 तीव्रता का। इसके बाद ये भूकंप आगे बढ़ गया जापान की तरफ। इन कंडीशन को देखते हुए इन दोनों देशों में जो है सुनामी को सुनामी के लिए चेतावनी जारी कर दी गई है। ठीक है, ये आपको याद रखना है। अगर बात करें कि भूकंप की उत्पत्ति, मानी कि मान लीजिए पृथ्वी और यहाँ से भूकंप की उत्पत्ति होती है, तो इस स्थान को क्या कहते हैं? फोकस बिंदु कहते हैं, यानी कि भूकंप मूल स्थान कहते हैं। और यहाँ पे अगर पहुँच गए तो इसे मूल केंद्र कहते हैं या फिर एपी सेंटर कहते हैं। हाल ही में बिम्स्टेक चार्टर का समर्थन किसने किया है? तो बिम्स्टेक चार्टर का संबंध समर्थन किया है नेपाल ने। इसके बारे में आप व्याख्या देख सकते हैं। बिम्स्टेक जो है इसकी फुल फॉर्म होती है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectorial Technical Economical Corporation, इसका फुल फॉर्म होता है। इसमें जो है ये महत्वपूर्ण देश शामिल है। इसका मुख्यालय ढाका में है। स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ सत्तासी में। और पहली बैठक जरूर याद रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पहली बैठक कहाँ हुई थी? बैंकॉक में हुआ था। ठीक है, अब देख लेते हैं हमारे प्रश्न का जवाब है। नेपाल ने, नेपाल के अभी जो संघीय संसद है इसमें जो है बिम्स्टेक के चार्टर को बहुमत से पारित कर दिया गया है। बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ है ये भी आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। कोलंबो में हुआ था। और बिम्स्टेक के महासचिव कौन बने हैं? इंद्रमणि पांडे जी बने हैं। पांचवा प्रश्न है, विश्व बैंक के अनुसार 2024 की 2024 में भारत की अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहेगी? तो आपको बताना है विश्व बैंक के अनुसार 2024 में भारत की अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहेगी? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी 6.5 प्रतिशत। ठीक है, विश्व बैंक की स्थापना जो है कब हुई थी? 1944 में हुआ था। ब्रेटन वुड्स सम्मेलन के आधार पर जो है विश्व बैंक और आईएमएफ की स्थापना हुई थी 1944 में। और इन दोनों संगठनों का मुख्यालय वाशिंगटन में है और वर्तमान में विश्व बैंक के अध्यक्ष अजय बंगा है। और विश्व बैंक के द्वारा कौन सी रिपोर्ट जारी करी जाती है? लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स जारी करी जाती है। और इसके साथ साथ जो है क्या रिपोर्ट जारी करी जाती है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अर्थव्यवस्था की वृद्धि में भारत की प्रतिशत कितनी बताई गई है, कितना विकास दर बताया गया है 2024 में, तो इसे आप याद रखेंगे six point seven, six point five प्रतिशत है। हाल ही में किस राज्य के माताबारी पेरा प्रसाद और रिगनाई पचारा टेक्सटाइल को जीआई टैग दिया गया है? तो ये दोनों चीज़ें जो है कहाँ की हैं? त्रिपुरा की हैं, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अब देख लेते हैं अरुण, ये यहाँ से हमेशा कोई भी परीक्षा हो तो क्वेश्चन पूछ ही लेता है कि अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय, इन सभी की स्थापना कब हुई थी? तो आप देख सकते हैं कि ये इस सन में राज्य बनाए गए थे। हाल ही में एसोचैम के अध्यक्ष पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो एसोचैम पद पर अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, संजय नायर को बनाया गया है। इसके बारे में व्याख्या देख लेते हैं। ASSOCHAM association chamber of commerce and industry in India, इसकी स्थापना 1920 में हुई थी। मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में। और एसोचैम के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो संजय नायर जी बने हैं। आठवां प्रश्न है, हाल ही में एक वाहन एक फास्टैग नियम किसने लागू किया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण। यानी कि अब एक वाहन पर एक ही फास्टैग लगाया जा सकता है, ठीक है, जो कि एक ही अकाउंट से संबंध होगा। या पहले क्या होता था कि एक ही अकाउंट से जो है कई फास्टैग बना दिए जाते थे, तो पर अब इस प्रकार की सुविधा लागू नहीं होगी। अब एक अकाउंट से एक ही फास्टैग बनाया जाएगा, ठीक है। तो एक वाहन एक फास्टैग 1 अप्रैल 2024 से लागू कर दिया गया है और किसके द्वारा? एनएचएआई के द्वारा, यानी कि ऑप्शन ए सही हो जाएगा। हाल ही में 125वीं वर्षगांठ मनाने वाली कोडाईकनाल सौर वेधशाला कहाँ स्थित है? तो 125वीं वर्षगांठ मनाने वाली कोडाईकनाल सौर वेधशाला कहाँ पे है? तो यह तमिलनाडु में है। कोडाईकनाल सौर वेधशाला सूर्य का अध्ययन करने वाला यह स्थापित किया गया था तमिलनाडु में। और किस पहाड़ी पे? तो पालनी की पहाड़ी पर। और कब इसकी स्थापना हुई थी? तो उन्नीस सौ अठारह सौ निन्यानवे में, ठीक है। कब हुई थी? तो अठारह सौ निन्यानवे में। दसवां प्रश्न देख लेते हैं, हाल ही में एएसआई प्रदर्शन मानक से प्रमाणित होने वाली पहली भारतीय एल्यूमिनियम कंपनी कौन सी है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा बालको है, ठीक है। ये आपको याद रखना है। एएसआई यानी कि प्रदर्शन मानक प्रमाणित जो है भारत की पहली कंपनी कौन बन गई है? बालको बनी है। और इसका अगर फुल फॉर्म देखें तो भारतीय एल्यूमिनियम कॉरपोरेशन लिमिटेड इसकी फुल फॉर्म है। और यह जो है कहाँ पर स्थापित है? तो बालको कंपनी स्थापित की गई है कोरबा छत्तीसगढ़ में भी है, कोयना महाराष्ट्र में भी है। और यह किसकी मदद से स्थापित की गई थी? तो रूस की सहायता से स्थापित की गई थी।
पाँचवें मतलब पाँच अप्रैल के करंट अफेयर को देखते हैं। हाल ही में नाटो ने अपने पचहत्तरवें वर्ष पूरा होने का जश्न कहाँ मनाया है? तो ब्रुसेल्स में मनाया है। नाटो का फुल फॉर्म आप देख सकते हैं, इसकी स्थापना हुई थी चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को और चार अप्रैल दो हज़ार चौबीस को जो है इसकी स्थापना का पचहत्तर वर्ष पूरा हो जाता है। और जश्न कहाँ मनाते हैं? ब्रुसेल्स में। इसमें वर्तमान में बत्तीस देश हैं और नाटो के हेड कौन है? तो स्टोल्टनबर्ग हैं। दूसरा प्रश्न हमारा, हाल ही में जारी लैंसेट अध्ययन के अनुसार उन्नीस सौ नब्बे से दो हज़ार इक्कीस के बीच वैश्विक जीवन प्रत्याशा में कितनी बढ़ोतरी हुई है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, सिक्स पॉइंट टू वर्ष हुई है। जीवन प्रत्याशा रिपोर्ट किसके द्वारा जारी करी जाती है? तो the Lancet के द्वारा जारी करी जाती है। इसमें बताया गया है उन्नीस सौ नब्बे से लेकर दो हज़ार इक्कीस के बीच वैश्विक जीवन प्रत्याशा में कितनी वृद्धि हुई है? तो सिक्स पॉइंट टू प्रतिशत हुई है। और जीवन प्रत्याशा में भारत में जो है कितनी वृद्धि हुई है? तो सेवन पॉइंट एट वर्ष एट रही है, ठीक है, सेवन पॉइंट एट वर्ष रही है। लेकिन अगर बात करें जीवन प्रत्याशा रिपोर्ट में सर्वाधिक जीवन प्रत्याशा किस देश की है? तो यह मोनाको की है। तीसरा प्रश्न देखते हैं, हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने देश की पहली घरेलू gene therapy C A R T cell कहाँ लॉन्च करी है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा option B, I I T Bombay में। C R T cell therapy Bharat की पहली स्वदेशी जीन थेरेपी है और यह किसके उपचार के लिए बनाई गई है? तो कैंसर के इलाज के लिए बनाई गई है। और इसका जो है अभी हाल ही में लॉन्च किसने किया है? तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किया है। कहाँ पर किया है? आई I T Bombay में किया है। और इस जीन थेरेपी का निर्माण किसने किया था? तो आई I T Bombay और टाटा मेमोरियल ने मिलकर किया था। चौथा प्रश्न है, हाल ही में दस हज़ार मेगावाट की नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता हासिल करने वाली पहली देसी कंपनी कौन सी है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा option A, Adani green energy limited है। तो अडानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड यह देश की पहली स्वदेशी निर्मित कंपनी है जिसने नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता में दस हज़ार मेगावाट प्राप्त कर लिया है, या फिर कहें तो दस गीगावाट को प्राप्त करने वाली भारत की पहली स्वदेशी कंपनी कौन बनी है? अडानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड बनी है। एक और करंट अफेयर क्वेश्चन याद रखना है, विश्व का सबसे बड़ा नवीकरणीय ऊर्जा प्लांट कहाँ पर लगाया जाएगा? तो खावड़ा गुजरात में लगाया जाएगा। और किसके द्वारा लगाया जाएगा? तो अडानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड के द्वारा लगाया जाएगा। ये भी आपको याद रखना है। और इसकी क्षमता कितनी रहेगी? तो तीस गीगावाट रहने वाली है। हाल ही में सीरिया में ईरानी दूतावास पर किसने हमला किया है? सीरिया में जो ईरान का दूतावास था उस पर हमला कर दिया है इजराइल ने। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। हाल ही में स्कोर्स हाल ही में स्कोर 2.0 का अनावरण किसने किया है? तो स्कोर 2.0 का निर्माण किया गया है सेबी के द्वारा, जिसका फुल फॉर्म क्या होता है? Security exchange board of India के द्वारा स्कोर 2.0 का अनावरण किया गया है। और इसमें बताया गया है कि जो निवेशक हैं उनकी अगर कोई शिकायत होती है तो सेबी जो है उनकी शिकायतों को जो है 21 दिन में उसका निवारण कर देगी, उनकी समस्याओं को दूर कर देगी। किस पोर्टल के द्वारा? तो स्कोर 2.0 के तहत कर दी जाएगी। सेबी की स्थापना देख सकते हैं, इसका मुख्यालय पहली महिला और वर्तमान में अध्यक्ष कौन है और सेबी के द्वारा कौन सा ऐप लॉन्च किया गया था।
हाल ही में निर्वाचन आयोग ने किसे यूथ आइकन नियुक्त किया है? तो निर्वाचन आयोग ने यूथ आइकन बनाया है आयुष्मान खुराना को। इसके बारे में व्याख्या देख लेते हैं। तो वर्तमान में ई सी आई ई सी आई के अध्यक्ष कौन है? तो बात करें राजीव कुमार हैं, ये आपको याद रखना है। और अभी जो है 2024 में जो है 2024 में जो है लोकसभा के चुनाव कितने चरण में होने वाले हैं? तो सात चरण में होने वाले हैं, यानी कि 19 अप्रैल से लेकर 1 जून के बीच में चुनाव होगा और सात चरणों में होगा। चार जून को रिजल्ट आ जाएगा, यानी कि हम भारत के नए पीएम कौन बने हैं, ठीक है। और इसके लिए जो है यूथ आइकन किसे बनाया गया है? तो आयुष्मान खुराना को बनाया गया है। अगर बात करें दिव्यांग व्यक्तियों के लिए नेशनल आइकन किसे बनाई गई हैं, कौन बनी है? तो शीतल देवी जी बनाई गई हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा। हाल ही में 114 वर्ष की आयु में विश्व के सबसे बुजुर्ग जुआन विंसेट का निधन कहाँ हुआ है? तो जुआन विंसेट ये सबसे बुजुर्ग व्यक्ति थे। अभी हाल ही में इनकी 114 वर्ष में मृत्यु हो गई है और कहाँ पर हुई है? वेनेजुएला में हुई है। तो जुआन बेंसेट ये मात्र 114 वर्ष के थे, इनकी निधन हो गई है और ये वेनेजुएला के थे और ये सबसे बुजुर्ग व्यक्ति थे। अगर बात करें अभी फिलहाल जीवित सबसे बुजुर्ग व्यक्ति कौन है, तो सबसे जीवित बुजुर्ग व्यक्ति हैं सोनोबे और ये कहाँ के हैं? जापान के हैं और इनकी उम्र कितनी है? 112 वर्ष है। अगर दो साल जी गए तो ये बेंसेट से आगे निकल जाएंगे। हाल ही में लॉन्च भारत की पहली हाल ही में लॉन्च भारत की एआई सॉफ्टवेयर इंजीनियर कौन सी है? तो एआई सॉफ्ट इंजीनियर है भारत की देविका। एआई सॉफ्टवेयर इंजीनियर महिला जो है, क्या नाम है इसका? देविका है। और कहाँ पर लॉन्च हुई है? तो केरल में लॉन्च हुई है। और भारत की मैंने पहले बता दिया था कि एआई फिल्म कौन सी है? इरा है। और क्षेत्रीय भाषा की पहली न्यूज एंकर कौन है? तो लीसा है। और यह किस राज्य में कार्यरत है? तो ओडिशा में कार्यरत है। दसवां प्रश्न देख लेते हैं। हाल ही में दुनिया के पहले डाक टिकट कॉपर टिकट के 250वें स्थापना वर्ष का समारोह कहाँ आयोजित हुआ है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, बिहार में हुआ है। कॉपर टिकट विश्व का पहला था जो लॉन्च हुआ था। कब कब इसकी शुरुआत की गई थी? तो सत्रह सौ चौहत्तर में अजीमाबाद पटना में इसकी शुरुआत की गई थी। तो इसी खुशी में जो है इसके ढाई ढाई सौ वर्ष के जब पूरा हो जाता है कॉपर टिकट जारी करने के उपलक्ष्य में ढाई सौ वर्ष पूरे हो जाने पर इसके समारोह कहाँ पे आयोजित किया जाता है? बिहार पटना में किया गया है। नेक्स्ट देख लेते हैं छः अप्रैल के करंट अफेयर क्वेश्चन को। हाल ही में राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा दिवस 2024 कब मनाया गया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा पाँच अप्रैल को। तो दो चीज़ पाँच अप्रैल को हुआ है तो आपको याद रखना है, पाँच अप्रैल को राष्ट्रीय समुद्री दिवस 2024 भी मनाया गया है और साथ साथ में अंतर्राष्ट्रीय विवेक दिवस ये भी पाँच अप्रैल को मनाया गया है। और अगर बात करें कि इसकी थीम क्या रखी गई, तो समुद्र राष्ट्रीय समुद्र दिवस की थीम रखी गई है भविष्य को नेविगेट करना और सुरक्षा पहले।
एक और क्वेश्चन याद रखना है, पहली बार जो है, पहली बार इसका आयोजन किया गया है, 30 मार्च से 5 अप्रैल के बीच में मर्चेंट नेवी वीक मनाया गया है। तो मर्चेंट नेवी वीक मन कब मनाया गया है? तो 30 मार्च से 5 अप्रैल के बीच में। हाल ही में 19वीं एससीओ सुरक्षा परिषद की बैठक की अध्यक्षता कहाँ हुई है? तो ये आपको बताना है, 19वीं एससीओ सुरक्षा परिषद की बैठक किसकी अध्यक्षता में हुई है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, कजाकिस्तान में। अब देख लेते हैं एससीओ में भारत है और पाकिस्तान 2017 में शामिल हुए थे, एससीओ की सदस्यता ली थी। और वर्तमान में एससीओ के नवीनतम सदस्य कौन बने हैं? तो ईरान बना है, 2023 में इसकी सदस्यता ली है। और एससीओ का मुख्यालय कहाँ पे है? तो बीजिंग में है, ठीक है। तो 2024 में 19वां सुरक्षा परिषद की बैठक कहाँ पे होगी? कजाकिस्तान के अस्ताना शहर में होगी, ठीक है। और भारत की तरफ से इसमें अजीत अजीत डोभाल जी जो कि एनएसए के हेड हैं, इन्होंने भाग लिया है। विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी के अनुसार दुनिया में डोप उल्लंघन करने वाला शीर्ष देश कौन सा है? यानी कि खेल भावना के अंतर्गत अगर कोई मादक पदार्थ या फिर कोई एनर्जी ड्रिंक का उपयोग करता है तो उसे क्या बोलते हैं? डोपिंग बोलते हैं। तो इस मामले में भारत सबसे ज़्यादा यूज करता है, तो भारत पहले स्थान पर हो गया है, ठीक है। तो विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी जिसे वाडा कहते हैं, इसमें जो है विश्व में सर्वाधिक डोपिंग के मामले वाले केस सबसे ज़्यादा भारत में आते हैं, दूसरे नंबर पर दक्षिण अफ्रीका में, यानी कि ये दोनों देश सबसे ज़्यादा गलत तरीके तरीके से खेल में भाग लेते हैं, यानी कि कोई नशीला पदार्थ कर लेते हैं या फिर कोई एनर्जी वाली गोली खा लेते हैं, तो इस प्रकार से नहीं करना चाहिए। लेकिन सबसे ज़्यादा मामले भारत और दक्षिण अफ्रीका के मिलते हैं। ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर है। और भारत की जो है डोपिंग एजेंसी का, डोपिंग एजेंसी का क्या नाम है? तो नाडा है, नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी, ये भारत की है। इसकी स्थापना 2005 में हुआ था। और इसके वर्तमान अध्यक्ष कौन है, यानी कि ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो सुनील शेट्टी जी हैं। चौथा है, हाल ही में चर्चा में रहे जी टू जी संबंध समझौते का संबंध किससे है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा इजराइल से है। जी टू जी यानी गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट एग्रीमेंट किसके बीच में हुआ है? भारत और इजराइल के बीच में हुआ है। इसमें भारत के यूपी और हरियाणा के चौंसठ श्रमिक काम करने कहाँ जाएंगे? इजराइल में जाएंगे। इनकी सैलरी इजराइल में कितनी होगी? तो वन पॉइंट सेवन थ्री लाख रुपए पर मंथ होगी। हाल ही में दुनिया का सबसे शक्तिशाली laser E L I N P कहाँ लॉन्च हुआ है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा रोमानिया में लॉन्च हुआ है। E L I N P विश्व का सबसे शक्तिशाली लेजर है, इसको लॉन्च किया गया है रोमानिया में। कंपनी कौन सी है? थेल्स कंपनी ने यह लेजर बनाया है। और इसका उपयोग कहाँ होगा? तो अंतरिक्ष में जो कचरा है जिसे डेबरीज कहते हैं उसको नष्ट किया जाएगा इस लेजर के माध्यम से, और परमाणु से जो कचरा निकलता है इसको भी, और कैंसर की जो कोशिकाएं होती हैं उसको भी इस लेजर के द्वारा नष्ट किया जाएगा। हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने ए आई आधारित कौन से डिजिटल स्वास्थ्य प्रवर्तक का अनावरण किया है? तो डब्ल्यू एच ओ के द्वारा किस ए आई आधारित डिजिटल स्वास्थ्य प्रवर्तक का अनावरण किया गया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी। डब्ल्यू एच ओ की स्थापना 7 अप्रैल 1948 को हुई थी। डिजिटल स्वास्थ्य प्रवर्तक लॉन्च किया गया है किसके द्वारा? डब्ल्यू एच ओ के द्वारा, जो कि ए आई आधारित है, जिसका नाम है सारा। हिंदी में ऐसे लिखा जाएगा, इसका फुल फॉर्म होता है, आप देख सकते हैं। भारत सरकार दो भारत सरकार पहला अपना पहला वाणिज्यिक कच्चे तेल का रणनीतिक भंडारण कहाँ विकसित करेगा? तो भारत सरकार अपना पहला वाणिज्यिक कच्चे तेल का रणनीतिक भंडारण कहाँ विकसित करने वाला है? तो यह तीन जगहों पर किया जाएगा, ठीक है। यानी कि जो कच्चे तेल किसी बाहरी देश से लेकर आया जाएगा तो भारत में अब उसका भंडारण किया जाएगा तीन जगहों पे, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। तीन जगह कहाँ हैं? एक तो आपका विशाखापत्तनम में एक जगह पे है, विशाखापत्तनम में, यानी कि आंध्र प्रदेश के विशाखापत्तनम में होगा, और दो स्थान होगा कर्नाटक में। तो सबसे पहले शुरुआत कहाँ पे होगी भंडारण की? कर्नाटक में होगी, तो इसे आप याद रखेंगे, ठीक है। या इसमें कंपनी कौन सी कार्य करने वाली है? तो I S P R L company, यानी भारतीय रणनीतिक पेट्रोलियम रिजर्व लिमिटेड इसमें काम करने वाली है। इसके तहत जो है 3300 करोड़ रुपए खर्च होंगे और ये तीन स्थान पर स्थापित किए जाएंगे। यानी कि जो बाहरी बाहरी देश से पेट्रोल लाया जाएगा, कच्चे पेट्रोल को या फिर जो पेट्रोलियम पदार्थ उनको लाया जाएगा, तो उनको तीन स्थानों पे सुरक्षित रखा जाएगा, ताकि अगर भविष्य में किसी देश से, अगर मान लीजिए सऊदी अरब से तेल मंगाया जा रहा है, उससे कुछ वाद विवाद हो जाती है, हमारा संबंध उससे अच्छा नहीं रहता है, तो उसके लिए हम पहले से ही तेल को रिजर्व कर लेंगे, ठीक है। तो विशाखापत्तनम में और कर्नाटक के पादुर में और मंगलूर में, इन तीन जगहों पर जो है यह पेट्रोल को संरक्षित रखा जाएगा। हाल ही में बृहस्पति के किस चंद्रमा पर ओजोन गैस की खोज हुई है? तो ओजोन गैस की खोज कहाँ पे हुई है? कलेस्टो पे। और कलेस्टो जो है किसका उपग्रह है? तो बृहस्पति का उपग्रह है। भौतिकी अनुसंधान लैब यह जो है बृहस्पति के उपग्रहों के लिए, मतलब बृहस्पति के उपग्रह कैलिस्टो पे जो है ओजोन गैस की खोज करी है। और भौतिकी अनुसंधान लैब कहाँ पर स्थापित है? अहमदाबाद, गुजरात में स्थापित है। हाल ही में मौद्रिक नीति समिति ने रेपो रेट कितनी निर्धारित करी है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा 6.5। इसके बारे में पूरी व्याख्या देख लेते हैं। तो आरबीआई के जो छब्बीसवें क्रम के शक्तिकांत दास जी हैं, इनसे पहले उर्जित पटेल थे, तो इन्होंने एक रिपोर्ट प्रस्तुत करी थी। उसी आधार पर उर्जित पटेल कमेटी के आधार पर एमपीसी का अध्यक्ष जो है किसे बनाया गया था? तो आरबीआई के जो वर्तमान गवर्नर होते हैं वो बनाए गए हैं एमपीसी के अध्यक्ष, यानी कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, ठीक है। यह किसकी स्थापना, मतलब किसकी सिफारिश पर आया था? तो उर्जित पटेल कमेटी के आधार पर एमपीसी का गठन किया गया था। इस एमपीसी में जो है कितने सदस्य होते हैं? तो छः सदस्य होते हैं। तीन सदस्य किसके होते हैं? तो तीन सदस्य आरबीआई के होते हैं और तीन सदस्य जो है भारत सरकार के होते हैं, ठीक है। तो तीन सदस्य भारत सरकार के होते हैं। और जो एमपीसी होता है इसके अध्यक्ष कौन होते हैं? तो आरबीआई के गवर्नर एमपीसी के अध्यक्ष होते हैं। और एमपीसी जो है साल भर में छः बार अपनी रेपो रेट प्रस्तुत करती है, यानी कि साल में छः बार हर दूसरे महीने पर अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करती है। और इस बार जो है इस महीने में भी इसने बताया है कि जो रेपो रेट है उसमें कोई बदलाव नहीं हुआ है, यानी कि भारत का रेपो रेट अभी वर्तमान में कितना है तो 6.5% है, ये आपको याद रखना है। और एमपीसी ने बताया है कि 2024 से 25 में भारत की ग्रोथ रेट कितनी रहेगी तो 7% रहने वाली है। दसवां प्रश्न और आज का आखिरी प्रश्न है, हाल ही में फोर्ब्स की अड़तीसवीं विश्व अरबपतियों की सूची में दस में दस टॉप टेन में शामिल एकमात्र भारतीय कौन है? तो फोर्ब्स की अड़तीसवीं विश्व अरबपतियों की सूची जारी कर दी गई है। टॉप टेन में एकमात्र भारतीय कौन शामिल हैं? तो मुकेश अंबानी जी शामिल हैं। फोर्ब्स की अड़तीसवीं सूची जारी करी गई है। सबसे ज़्यादा अरबपति यूएसए में है, दूसरे पर चीन, तीसरे पर अपने भारत में है। लेकिन सबसे ज़्यादा अमीर कौन है? तो बर्नार्ड अर्नाल्ड हैं और दूसरे एलन मस्क हैं। नौवें स्थान पर मुकेश अंबानी हैं और सत-, सत्रहवें स्थान पे, सत्रहवें स्थान पे कौन है? गौतम अडानी है। ये भी आपको याद रखना है। तो स्टूडेंट इस प्रकार से हमने अपने सत्तर क्वेश्चन और कुछ छोटे बड़े कुल क्वेश्चनों को अगर देखा जाए, मिला लिया जाए तो सौ से प्लस क्वेश्चन हमने सॉल्व कर लिया है। थोड़ी जल्दी बोलते हैं इस वजह से कि ताकि वीडियो बड़ी ना बने तो जुबान इधर उधर हो ही जाती है। तो कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए आप सभी को प्यारा सा जय हिंद जय भारत। वीडियो पर प्लीज़ वीडियो को जरूर लाइक करें, शेयर करें। Tata bye bye.